नमस्कार इंडियन यूज स्पोर्ट्स में आपका स्वागता और मैं हूँ आपके साथ अरुन कुमार रॉयल चैलेंजर बैंगलोर और कॉलकाता नाइट राइडर्स के बीच कॉलकाता के इडन गार्डन में खेले जा रहें मुकाबले में रोयल चालेंजर बैंगलोर ने कप्तान विराट कोली के शांदा शतक्या पारी के बदौलत 20 ओवर में 4 विकेट के नुकसान पे 213 रन बना लिए चलिए इस मकाबले पर हम नज़र डालते हैं और बात करेंगे इस मकाबले की तो विराट कोली और पार्थिक पटेल ने आज के मकाबले में ओपनिंग करी हाला कि रोयल चालेंजर बैंगलोर के लिए ये ओपनिंग को जादा खास नहीं रही और पार्थिक पटेल को 18 रनों के अंदर अपना पहला विकेट गमाना पड़ा इस दोरान पार्थिक पटेल के बल्ले से 11 रन निकले इसके बाद मैदान पर आए अक्षदीप नाथ जो कि आज विराट कोली ने थोड़ा बैटिंग ओडर में चेंजिस करें और जिसकी वजह से अक्षदीप नाथ आज वन डाउन पर आए हाला कि अक्षदीप नाथ भी क कहेंगे कि खास बात यह था कि एबी डिविलियर से इस मुकाबले में नहीं थे लेकिन इसके बावजूद जो आज RCB की बल्ले बाजी देखी गई वो बहुत शानदार रही और इसका जो दूसरा कारण यह भी था कि विराट कोली को मोहिन अली के रूप में एक अच्छा प अपना शिकार बनाया लेकिन जब तक मोहिन अली का विकेट गिरा तब तक RCB इस मुकाबले में मजबूत कड़ी पर पहुंच गई थी इसके बाद आए मारकास टॉइनिस मारकास टॉइनिस इस मुकाबले में 17 रन बनाए और नबाद रहे और उन्होंने अंतिम शड़ों मे विराट कोली के साथ मिलकर के के गेंद बाजों की जमकर धुनाई करी अगर इस टॉनमेंट की बात की जाए तो एम चिनना स्वामी स्टेडियम में RCB और कॉलकाता नाइट राइडर्स एक दूसरे से भिड़ चुके हैं जहां पे कॉलकाता नाइट राइडर्स ने RCB की टी के लिए कुछ खास नहीं रहा है और इस टॉनमेंट में उन्होंने सिफ किंग्स 11 पंजाब की टीम को ही एकलौता मुकाबला हरा है तो वहीं केक राइड की बात करें तो केके आर नेर्स टॉनमेंट में अब तक अभी आठ मुकाबले खेलें जिसमें से चार में जीत हांसिल करनी हैं तो उनके ओपनर्स और उनके जो अन्य बल्ले बाज हैं जो मिडल ओडर में हैं जैसे कि वीडियो पसंद आई हो तो आप हमाई वीडियो को लाइक करें शेर करें साथिसाथ आप हमारे इंडिया न्यू स्पोर्ट्स के चैनल को सब्सक्राइब करें